Hello guys, welcome back to YouTube channel of teams for win. और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम प्रीव्यू करने वाले हैं केल्पे giants vs pirates का मैच जो कि गिब्रल्टर टी टेन में खेला जाने वाला है। क्या कुछ दो टीम से इंपॉर्टेंट प्लेयर्स एंड लाइनअप वाले उसके बारे में बात एंड डिस्कस करना है इस वीडियो में। साथ ही साथ इन डेप्थ एनालिसिस करेंगे और कौन से प्लेयर का क्या रोल रहने वाला है उसके बारे में हम बात और चर्चा करने वाले हैं। एंड तक आपको ये वीडियो को पूरा देखना, अगर आपको पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक कर देना है। चैनल पे न्यू और सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी जल्दी हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना ऐसे रेगुलर वीडियोस एंड अपडेट्स के लिए। देखिए गाइस, बहुत से लोगों को अभी टी टेन के बारे में पता नहीं है कैसे कौन सा प्लेयर का स्टैट्स है या कौन से प्लेयर का क्या रोल है। हालांकि आपको केल्पे जायंट्स के बारे में भी पता लग गया होगा क्योंकि कल ही उन्होंने एक मैच खेला था तारिक के खिलाफ। सो आपको अभी उनके बारे में थोड़े से स्टैट्स की भी नॉलेज आ गई होगी। लेकिन आज एक न्यू टीम आमने सामने होने वाली है, नॉट आमने सामने बट एक न्यू टीम आज खेलने वाली है जिनका नाम है पायरेट्स। अब पायरेट्स के बारे में मैं आपको अच्छी खासी इन डेप्थ एनालिसिस भी दूंगा और कौन से प्लेयर का क्या रोल रह सकता है उसके बारे में आपको बताऊंगा। सो ये वीडियो का एंड तक ज़रूर देखना बिना स्किप के। गाइस मैं जो आपको यहाँ पर अभी स्टैट्स बताऊँगा, हो सकता है कि मैंने ज़्यादा डिटेल में लिखा ना हो क्योंकि मैं जितना बोलने वाला हूँ उतना ज़्यादा मैंने लिखा नहीं है इसके अंदर। सो अगर आप इस वीडियो को ना देखें और बस सुन भी ले ऑडियो को प्रॉपरली, ऑडियो के तौर पे या ऑडियो के रूप में कुछ भी करके, बस आपको ये वीडियो को सुनना है ज़्यादा एंड तक, क्योंकि मैंने जितना बोला नहीं उतना आपको बोल के समझाया है। सो ऐसा कुछ है। अगर मैं आपको आगे इस वीडियो को लेके चलूँ तो उसके बारे में उसके पहले एक बात बता दूँ कि अगर अभी तक आपने हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया तो जल्दी हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर दीजिए, जिसका लिंक हम लोगों ने हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। अगर वो काम या वर्क नहीं कर रहा है तो मैं आपको सिंपली अनदर एक ईजी मेथड बता देता हूँ लाइव। तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हो मैंने telegram का ऐप खोल रखा है और सर्च बार पे क्लिक कर रखा है। आपको भी सेम करना है, telegram का ऐप ओपन करना है, then search पे क्लिक करके सर्च करना है TEAMS4WIN। जैसे आप TEAMS4WIN सर्च करोगे आपको जो है ग्लोबल सर्च में एक चैनल आ जाएगा, TEAMS4WIN लिंक करके आप यहाँ पर देख सक रहे होगे, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। एंड जैसे आप उसके ऊपर क्लिक करोगे आपको हमारे जितने भी चैनल्स है सारे ही चैनल्स के लिंक आ जाएंगे। मेन चैनल और जो आपका सेकंड चैनल दिख रहा है वहाँ पर आपको टीम्स मिलेगी फैंटेसी रिलेटेड। बास्केटबॉल का चैनल हमारा अलग है, वहाँ पर सिर्फ आपको बास्केटबॉल की टीम्स मिलेगी। कलर हब का अलग चैनल है, स्टॉक्स एंड ट्रेडिंग का एक अलग चैनल है, फैंटेसी फीड का एक अलग चैनल है, बैकअप चैनल एक है जो कि सपना लेवल नाम से। एंड अगर आप आगे देखोगे तो क्रिक वाइब जो कि हमारे न्यूज़ चैनल है उसके ऊपर भी आपको ज्वाइन हो जाना है। सो, आपको जो भी ज्वाइन होना आप हो सकते हैं, लेकिन सबसे मेन और इंपॉर्टेंट हमारा मेन चैनल और सेकंड चैनल है जो कि आपको ब्रैकेट में आलोक लिखा हुआ नजर आ रहा है, उन दोनों पर उसके ऊपर आपको क्लिक करके ज्वाइन हो जाना। फाइनल टीम आपको वहाँ पर ही मिलने वाली है, यही नहीं सारी मैचेस की फाइनल टीम आपको वहाँ पर ही मिलती है। चलिए आगे हम और बात करते हैं इस वीडियो के। सो गाइज जैसे कि आप देख सकते हो ये मैच केल्पे giants vs pirates के बीच खेला जाने वाला है। इसका डेट एंड टाइम होगा थर्टी फर्स्ट जनवरी जो कि आज है, और आज का फर्स्ट मैच है जिसके हम यहाँ पर स्ट्रेटेजी और प्लानिंग कर रहे हैं। फर्स्ट नहीं सेकंड भी हो सकती है क्योंकि मतलब जो है एक ही दिन में दो दो सेम टीम्स की मैच होती है back to back. So first and second भी अगर आप ले लो तो चल जाएगा। नाइन थर्टी को स्टार्ट होगा ये मैच। वेन्यू होगा इसका यूरोपा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स गिब्रल्टर में मैच। सो ये एक इंपॉर्टेंट मैच ज़रूर हो सकता है और जिन्हें भी ज़्यादा अच्छा खासा अर्न करना है मनी आज के इस मैच में, बस आपको वीडियो को ज़्यादातर सुनना है। वेदर रिपोर्ट में देखेंगे तो temperature is forecasted to be 29 degree Celsius, the humidity will be around 47 degree Celsius and wind speed is of 10 kilometres per hour. So अच्छा खासा हमें एक मैच देखने मिल सकता है। हालांकि थोड़ा सा अनप्रोफेशनल टाइप खेलते हैं ये लोग, बट स्टार्ट्स एंड ऑल जो है बहुत ज़्यादा मदद कर देगा जो कि हम लोग आप तक पहुंचा रहे हैं। सो ऐसा कुछ है। पिच रिपोर्ट में अगर हम देखेंगे तो आप देख सकते हो तो track at Europa Sports Complex Gibraltar is usually a is usually a good one for bat to bat on. With the ball coming on the bat nicely, the batters can play shots on up. Uh, there could be some movement available for the pacers with the new ball. So आप जैसे कि देख सकते हो बल्लेबाजी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। हमने सेकेंड मैच में भी देखा था कि जो ओपनर है उन्होंने बहुत ज़्यादा तगड़ा परफॉर्मेंस दिया था और यहाँ पर जो बॉलर्स है वो थोड़े से ठीक ठाक रहते। तो मेरा मानना ये है कि जो भी यहाँ पर सेकेंड बॉलिंग करेगा इन सेकेंड मैच, जो भी सेकंड बॉलिंग करेगा इन सेकेंड मैच उन्हें ज़्यादा फायदा रहेगा, विकेट भी ले लेगी क्योंकि अगर स्टार्ट पे वो लोग बल्लेबाजी करने आते हैं तो स्टार्टिंग में बल्लेबाजी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है ये पिच। ये कुछ हमें देखने मिला कल के कुछ लास्ट मैच में, आज भी उधर ही मैच होने वाला है। सो गाइज ये कुछ था हमारा match details, weather report and pitch report. अभी हम बात कर लेते हैं यहाँ पर आ, हमारे स्क्वाड के बारे में। सो आप गो थ्रू कर सकते हो दोनों टीम्स के स्क्वाड के बारे में। मैंने बस आपको एक जनरल इन्फॉर्मेशन के लिए स्क्वाड लिया है, आप बस एक बार गो थ्रू कर सकते हो कौन से प्लेयर का है। सेम आपको थोड़े से कुछ प्लेयर्स है जो अगले टीम में भी नजर आएंगे, जैसे कि नॉट इसमें बट अलग अलग इसके होते रहते हैं। आई होप आप समझ करोगे जो मैं बोलना चाह रहा हूँ। एंड आगे अगर हम देखें तो पायरेट्स की टीम से, सो आगे अगर अभी हम बात करें प्लेइंग इलेवन विद स्टैटिस्टिक्स के बारे में, तो केल्पे जायंट्स की टीम से अगर हम बात करें तो लॉर्ने बर्न्स जो कि हमें ओपन करते हुए नज़र आ सकता है, इन्होंने सात मैचेस अभी तक खेले, 154 रन स्कोर करा हुआ है, स्ट्राइक रेट इनका 171 है, आठ विकेट्स भी और इकोनॉमी रेट इनकी पंद्रह। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर रह सकते हैं। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी ऑप्शन भी आपके लिए सेफ रह सकते हैं। सो आप इन्हें ज़रूर ट्राई कीजिएगा। होपफुली आज के आज के इस मैच में सभी के टीम में रहने वाले ये। स्कॉट रॉबर्टन की बात करें तो एक मैच में ग्यारह रन और जीरो विकेट्स है। पॉल एजलर की हम बात करें जो कि लास्ट मैच पे इन्होंने अच्छी खासी बॉलिंग करी थी। फिलहाल इनकी जो बॉलिंग हमें स्टार्ट्स नज़र आ रही है इतनी कुछ अच्छी नज़र नहीं आ रही, लेकिन इन्होंने सात मैच में सिक्सटी फोर रन स्कोर करा हुआ है। स्ट्राइक रेट इनका वन थर्टी सिक्स है और इन्होंने तीन विकेट लिए हुए हैं। जोसेफ मार्पल्स का हम बात करें जो कि राइट हैंडर बैट्समैन और right arm medium fast bowler है, नौ मैचेस के लिए थर्टी एट रन स्कोर करा है इन्होंने और जीरो विकेट्स है। ये भी एक इंपॉर्टेंट प्लेयर ज़रूर रह सकते हैं, बट आप इन्हें जीएल में ज़रूर एक ट्राई दे दीजिएगा दे दीजिएगा। पॉल एडलर भी एक इंपॉर्टेंट है, आप इन्हें भी जीएल में कैप्टन वाइस कैप्टनसी दे सकते हो और एसएल में तो आज सबके टीम में रहने वाले क्योंकि लास्ट मैच में इन्होंने अच्छा सा परफॉर्मेंस दे दिया था। पैट्रिक सैचमैन।
पाँच मैच में फिफ्टी टू रन है, स्ट्राइक रेट इनका वन सेवेंटी एट के आसपास है। राइट हैंडेड बैट्समैन और राइट आर्म स्लो बॉलर है। ये ठीक ठाक बल्लेबाजी कर लेते हैं, स्ट्राइक रेट अच्छा खासा मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी करते हुए नजर आ सकते हैं। थॉमस हॉर्टन एक मैच में जीरो रन और जीरो विकेट्स है। राइट हैंडेड बैट्समैन है, राइट आर्म फास्ट बॉलर है, ज़रूर बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे, लेकिन विकेटलेस ज़रूर गए थे लास्ट मैच में। आई होप के इस मैच में कम से कम एक विकेट तो ले ही लेंगे। जैक हॉरॉक्स का बात करें जो कि राइट हैंडेड बैट्समैन है, right arm medium fast bowler है। एक मैच इन्होंने खेला है, पाँच रन बनाए हैं और एक विकेट है इनके नाम। सैम हॉकटन का बात करें जो कि विकेट कीपर है, राइट हैंडेड बैट्समैन है, ये right arm medium fast bowler है। नौ मैचेस में वन सेवेंटी नाइन रन है, स्ट्राइक रेट इनका वन सेवेंटी थ्री का और जीरो विकेट्स है। ये भी एक इंपॉर्टेंट प्लेयर ज़रूर रह सकते हैं। अब देखिए इन्होंने जो है अच्छी खासी बल्लेबाजी करी हुई है। फर्स्ट मैच खेले थे कल, सेकंड मैच में इन्हें लिया नहीं गया था, मुझे रीज़न नहीं पता, लेकिन आई होप कि इस मैच में खेलेंगे। मैंने तो इन्हें सेकंड फर्स्ट मैच में as a captain vice captain भी ट्राई करा हुआ है। सो एक अच्छे और इंपॉर्टेंट प्लेयर ज़रूर रह सकते हैं। नौ मैच में सेवेंटी नाइन रन स्कोर करें, प्लस विकेट कीपिंग भी करते हुए नजर आएंगे, वहाँ से भी कुछ अच्छा खासा हमारे लिए करके जा सकते हैं। वही अगर हम आगे बात करें तो रॉबर्ट अजो अजोपाडी जिन्होंने एक मैच खेला है, छः रन है इनके नाम और ज़ीरो विकेट्स है। ये भी देखिए आपको एक अच्छी खासी right hand batsman, slow left arm bowler है, ऑफ ब्रेक। अब देखिए आपको हर एक प्लेयर की बॉलिंग आपको स्टार्ट्स मिल भी सकती है, नहीं भी मिल सकती। इसमें ऐसा होता है कि जो पक्का बॉलर है वो तो बॉलिंग कम कर जाता है, जो बल्लेबाज है वो ज़्यादा बॉलिंग करके विकेट्स भी ज़्यादा ले जाता है। ऐसा कुछ हमें देखने मिलता है इस टी टेन में। तो ज़रूर आपको इन्वेस्टमेंट थोड़ा सा लो रखना है और जीएल में कॉन्सेंट्रेट करना है। मुझे लग रहा है कि जीएल हमारे इसमें आ सकती है। अगर आप ये ध्यान से पूरा वीडियो सुन रहे हो या ऑडियो सुन रहे हो तो देखने की ज़रूरत है नहीं, मैंने आपको पहले ही बताया था। बस देख भी रहे हो तो सुनना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जितना मैं बोल रहा हूँ आपको बस वो पूरा सुनना है। वही अगर मैं आगे बात करूँ माइकल लेमन के बारे में तो एक मैच में एक विकेट है, इंपॉर्टेंट प्लेयर है। कल सेकंड मैच खेलते हुए नजर आए थे। सिम्स भी कल सेकंड मैच खेलते हुए नजर आए थे, इन्होंने भी एक मैच में एक विकेट लिया। उसके पहले कोई स्टैट्स मुझे इनका मिला नहीं था। सो uh, ये कुछ देखने मिला है। वो अगर हम बात करें पायरेट्स प्लेयर स्टैट्स के बारे में, सो देखिए एक बहुत बड़े नाम लुइस ब्रूस, जो कि बहुत लोग इन्हें इग्नोर भी करेंगे, अगर ले भी लेते तो मुझे नहीं लगता कोई कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी देगा, लेकिन ये कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी मटेरियल है along with Jay Burns. And यहाँ पर मैंने आपको बताया बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर ये रहने वाले हैं। अब क्यों इंपॉर्टेंट रहेंगे, देखिए टी ट्वेंटी में तो उन्होंने बहुत तगड़ा और धाकड़ परफॉर्मेंस दिया हुआ है, वो हम सबको पता है, लेकिन ये यहाँ पर टी टेन में भी अच्छा परफॉर्मेंस दिए थे। तेईस मैचेस टोटल खेले, six thirty eight run score करा है, हाई स्कोर इनका सेवेंटी थ्री का और एवरेज फोर्टी नाइन का है। बीस इनिंग में दस विकेट्स लिए हैं, इंपॉर्टेंट प्लेयर है। अगर आई होप के अगर आज बॉलिंग भी कर ले और विकेट में निकाले, तीस चालीस रन बना दे तो बहुत ज़्यादा अच्छे पिक हो गया हमारे लिए कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए। सो ज़रूर आपको इनके ऊपर फोकस करना है, he is an important player and मुझे नहीं लगता आपको इनके ऊपर ड्रॉप करके भी रिस्क लेना चाहिए। As a captain vice captain भी आप इन्हें ज़रूर ट्राई कर सकते हो। वही अगर मैं आगे बात करूँ डेविड कार में, तीन मैच में thirty four run zero wickets है। वही आगे बात करूँ मैं how barber Jones के बारे में, जो कि राइट हैंड बैट्समैन है, राइट आर्म ऑफ ब्रेक बॉलर, सात मैच में दो विकेट लिए तेईस रन बनाया है। बहुत ज़्यादा ख़राब स्टार्ट है हमें नज़र आ रहा है, लेकिन क्या करें पता नहीं, कुछ ये प्लेयर भी लग गया पता कि आप बहुत भारी खेल के गया ये, सो कुछ हम कर भी नहीं सकते। वो अगर हम आगे देखें नदीम के बारे में, जो कि Nadeem Hussain left handed batsman है, slow left off left arm off break bowler है ये। इन्होंने टोटल तीन मैचेस खेले हुए, अठारह रन स्कोर करा है, चार विकेट्स लिया हुआ है इन्होंने। Nikhil Advani right handed batsman है, एक मैच खेला इन्होंने, दो रन एक विकेट है। ज़रूर इनके स्टैट्स हमें ज़्यादा अच्छे नज़र नहीं आ रहे पायरेट्स के, लेकिन इनकी जो पूरी कमान है ब्रूस जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, मैं आपको वापस बता रहा हूँ। रॉबर्ट डिक्सन की बात करें, आठ मैचेस में एक सौ पंद्रह रन और दो विकेट्स है इनके। सेबेस्टियन स्वेरिस पाँच मैच में ज़ीरो रन और चार विकेट्स है। रिचर्ड कनिंगटन की बात करें तो तीन मैच में दो run zero wicket. Richard Hatchman पाँच मैच में पंद्रह रन एक विकेट है। और विलियम डॉर्टे कुछ मिला नहीं है इनके बारे में। सो ये कुछ हमें देखने मिल रहा है from both the teams players जाते इन्फॉर्मेशन। I hope आपको हमारा वीडियो थोड़ा इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, आपको पसंद आया। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक कर दिया होगा, क्योंकि हम लोग रेगुलर वीडियोज़ लेके आते हैं, सिर्फ इसी के नहीं हम लोग पी एस एल की भी लाते हैं। आगे तो I P L का बड़ा सीज़न भी आ रहा है एक महीने बाद, वन पॉइंट फाइव मंथ्स के बाद। ऑक्शन की भी मैं आपको लिस्ट सब कुछ बता दूंगा। हमारे क्रिकेट चैनल को ज्वाइन करना ना भूलें, मैंने आपको बता दिया सारे लिंक्स कहाँ पर मिलेगा। हमारे मेन चैनल को ज्वाइन करना ना भूले, जहाँ पर फाइनल टीम आपको वहाँ पर मिलने वाली है। वही अगर हम आगे बात करें, सो अभी हम वापस बात कर लेते हैं हमारे Vision 11 Team के बारे में। सो गाइस, जैसे कि आप देख सकते हो विकेट कीपिंग सेक्शन से मैंने लिया हुआ है एस हॉक्टन को, बैटिंग सेक्शन से लिया है रॉबिन्सन को, एस राव बॉटम को और जे स्टेफनसन को। ऑलराउंडर सेक्शन से लिया है रिमर को, एल बर्न्स को, पी एजलर को और एल ब्रूस को। बॉलिंग सेक्शन से लिया एस ब्लेक को, एच बार्बर जोन्स को और हैचमैन को। कैप्टन से आप देख सकते हो मैंने ब्रूस को दी, वाइस कैप्टन से एल बर्न्स को दिए। मैंने सब कुछ आपको वीडियो में समझा दिया है। अगर आपने स्किप करके डायरेक्ट सिर्फ इस टीम पर आए हो देखने के लिए तो आपका कुछ नहीं हो सकता है, आप कुछ भी नहीं कर पाओगे इस मैच में। जो मैं टीम बना रहा हूँ अगर आप वही लगा दोगे तो कुछ फ़ायदा होने वाला है नहीं। मेन फोकस जीएल है, जीएल आना बहुत ज़्यादा ईजी इस मैच में। सब कुछ बताएगा इस, बिल्कुल भी मिस नहीं कर रहा। वापस देखिए अगर आप डायरेक्ट यहाँ पर आए हो तो। फाइनल टीम हमारा Telegram channel. All the best for this match and have a nice day.